लेटास आजियू आजके अमुरा पड़वोत किवावे अंकोखे शॉल्फ कोते पारी अमुरा कुंट्रकार मैथोड लागे यह अंकोड़ा अमुरा शॉल्फ कोरनुगो अंकोड़ा होच्छे मैक्जेट इस इकाले लागे एक्टार मैक्सिमाइजसान टाइफेर पोब्लेम आमुरा शॉल्फ कोरनुगो शरुकर कराया फाष्टे अमादे की कुट्टता आवे फाष्टे आमादे इन्युकालिटी अम्रा मैठोड़ी कोड़े छीलॉ Boss deity ख़ोफोडो कोरे छीलॉ梁 जैंक्ते हैं टाहल के eekwalठ को है इकल तो 2x1 प्लास 5x2 प्लास s1 स्कोयर माइनस 98 जेकाने s1 स्कोयर ता आम्रा जानी slack variable एर पर है next step है आम्रा की करवो next step है आम्रा lagrangian function फ्रम करवो जेटा function अपे फिरीबिल गुलो गिविन बेरियबिल x1 और s2 आर जे तो एक्टा लाग रेंजियर multiplier पावो लाम्रा 1 माइनस तावले सेजन नो लाम्रा 1 आर इटा होच्छे इखाने s1 ठीक है आर होच्छे s1 और function होगे की बावे फ्रम करवो प्रत में objective function ताके लिखेनो बो objective function जेटा छिलो होच्छे 2x1 square plus 12x1 x2 minus 7x2 square ठीक है इबाम बियोक्तिवोकर से माइनस lambda 1 2x1 plus 5x2 plus s1 square minus 98 यह बारे आमरा खुंतागार condition कुलो के काजे लागिया आमरा इटा solve कोरा अच्छे स्टा करोगो इटाइट इसलो step 3 for the maximization problem, maximization problem हो, minimization problem हो फार्स्टे की कोत्ता होगे वह गिविन पोबले में गिविन बेरियबिल गुलो सापेखे यह लागियान function टाखे आमा की कोत्तो हो फार्स्टे ली डेरिविटिव कोत्तो होगे सो फार्स्टे फार्स्टे ली डेरिविटिव कोरी x1 सापेके del x1 is equal to 0, imply की करे 4 x1 plus 12 x2 minus 2 lambda 1 is equal to 0 is equal to 2 x1 plus 6 x2 is equal to lambda 1, यह टाके आम्रा देवो एक नम्बर del l del x2 is equal to 0, imply की करे, यह इखाने 12 x1 minus 14 x2 minus 5 lambda 1 is equal to 0 imply की करे 12 x1 minus 14 x2 is equal to 5 lambda 1, यह टाके आम्रा दू नम्बर देवो एर पर एक की करवो, इटा आओचे 1st condition satisfy, 1st condition ने काज होएगा लो एर पर आम्रा 2nd condition की छिलो, lambda j into g jx minus bj is equal to 0 वह इटा आओचे लो 2nd condition, ताले ओई condition आम्रा लिखेने वो आओचे 2nd condition थेके आम्रा की लिखते बारी, 2nd condition होनी जाई दू तो ही case आम्रा देखेने वो, 1st case 1, lambda 1 is equal to 0 case 1 होचे, lambda 1 is equal to 0 ताले 1 and 2 becomes, एक नम्बरा दू नम्बर थेके पाई, 2x1 plus 6x2 is equal to lambda 1 is equal to 0, एटा इम्प्लाइ की करे, x1 plus 3x2 is equal to 0, एटा के तीन नम्बर थेके लो हाम् तार परे दू नम्बर्टा की हावे, दू नम्बर्टा हावे, 12x1 minus 14x2 is equal to 0 एटा के चान नम्बर थेके लो, एटा के चान नम्बर थेके लो, तीन चार के जोदी साटिस्वाइ कोरी solving 3 and 4, we will get easily solve कोई दी, ताले easily solve कोई दी रे, easily आम्बर कीपे ते बारी, x1 is equal to 0, x2 is equal to 0, ताहले आम्रा एइध केस देके solution पेला, x1 is equal to 0, x2 is equal to 0, lambda 1 is equal to 0, एबार आम्रा देखेने बोची, इटा क्याटा कुंटागार condition साटिस्वाइ कोच्छे की ना, प्थम दूटो कांडिसान तो वार्惟ोमेटिकल साटिस्वाइ कोच्छे की ना, प्थम दूटो कांडिसान तो के आम्रा solution पेछे, सो आमना सुदू देखेने मुझे तीन नम्मोर आ च्यान नम्मोर कॉंडिशन टा सैटिस्वाई कोच्छे की ना तीन नम्मोर कॉंडिशन की छिलो तीन नम्मोर कॉंडिशन छिलो 2x1 प्लास 5x2 लेशार इक्वाईल्टो 98 तीन नम्मोर कॉंडिशन हो साटिस्वाई कोच्छे यही गुलो यही जो सालिटा कुंटागर कॉंडिशन के साटिस्वाई कोच्छे लिखते परी x1 is equal to 0, x1 is equal to 0, x2 is equal to 0 and lambda 1 is equal to 0 satisfies all the KT condition, कुंटागर condition के साट पर में KT condition को लिखते परी KT condition for the maximization problem and the value of objective function and eta feasible also करन, eta greater equal to 0, x1, x2 greater equal to 0 and the solution is feasible, solution to feasible in this case the value of the objective function in this case the value of objective function is 0 is 0 eta maximum value हावे ना, अर्नो कीचु maximum value हावे, से eta आमुरा परे देखवो case 2 case 2 lambda 1 does not is equal to 0 ताहले आम्रा की पाबो ताहले आम्रा पाबो दू नम्बर कुंटागर condition तेके पाबो 2x1 2x1 plus 5x2 is equal to 98 data होच्चे 5 number नाम दिला यह बार शॉल्प करवा को थाए 1 number आर 2 number शॉल्प 2 number 5 number के काजी लागे x1 and x2 मांटा अम्रा बेर कोरावो की कोरे पावो पथमे 1 number आर 2 number के हमी शॉल्प करे x1 and x2 lambda 1 अच्पर अच्पर बेर कोरावो यहहिए मांटा आर 5 नमम्र आर बोसी है अच्पर नम्रा आर यह से लागे 5 नम्रा आर यह बोसी है आर 1 वाली शॉल्प के लागे c यामुरा की करवो जे एक नम्बर के छोई दिये गुण करे से गानते के दुईटा बियोग दिये दुगो तावले की अबे एक नम्बरे की चीलो x1 plus 2x1 plus 6x2 12x1 plus 36x2 minus 12x1 plus 14x2 is equal to 6 lambda 1 minus 5 lambda 1 or x2 is equal to lambda 1 by 50 so एक खांते के x2 मान्टा पे गाला हूँ यही एक नम्बरे बसाओ putting this value in 1 we get एक नम्बरे जोतिया हम बसिये दी तावले की पावो तावले x1 एक नम्बरे बसाओ पे जाबो so we will get 2x1 plus 6 lambda 6 lambda 1 by 50 is equal to lambda 1 or 2x1 is equal to 22 by 25 into lambda 1 or x1 is equal to 21 lambda 1 by 25 putting this value in 5 we will get putting this value in 5 we will get 2x1 means 20 2x1 that is 22 lambda 1 by 25 plus 5x2 that is lambda 1 by 10 is equal to 98 so solving this we will get 49 lambda 1 by 50 is equal to 98 implies lambda 1 is equal to 100 so we will go to 0 so we will get a little lambda 1 by 10 so the x1 and x2 value will get x1 and x2 so the x1 and x2 value will get x1 we will get x1 and x1 by 20 and x2 we will get x1 and x1 the value is equal to 11 by 25 into lambda 1 लैम्डा 1 एजय गया यह झाँ एक पाँवो । पाभो एकस वान एजय गया यह खाने पाभो 244 और एकस टू छीलो लैम्डा 1 बाई 50 आट इस 100 बाई 50 आट इस इकल तू यह वाज़े आम रहा देखेनु वह झाँ जे तींटे भालू कंडिसां फ़ो तो मैक्सिमाजेशन पोलवा शाटिस्वाई कोच्छे किना आवब देखेनों थीन नम्बर चाम नम्बर कॉणिशन आब देखेनों थीन नम्बर कॉणिशन बोलचे 2x1 प्लस 5x2 लेसार रेक्वाल टो 98 छाइब आउन नम्बर कॉणिशन पोले हैं लेंदा 1ट केटर रेक्वाल टो 0 देख्टे बाच्छी एक सो अबिस्ली केटर इकाल तो जिरो सो यह तिंटा आज सैटिस्फाई की कोच्छा लैम्डा 1 इस इकाल तो 100 सैटिस्फाईज अल दा कुंटा कर KT कॉंडिशन KT कॉंडिशन KT कॉंडिशन for maximization problem maximization problem है चन्नो KT कॉंडिशन के सैटिस्फाई कोरे जाच्छे अड़ दा सोल्यूशन्स एबाँ जेतो X1 X2 गेटाद देन 0 गेटार equal to 0 वह सैटो दा सल्यूशन्स इस फीजिबल सो आर एक खेत्रे द अब्जेक्टिव फांक्षान ने वैलू आम्रा X1 अर एक्सिर भैलाट अब्जेक्टिव फांक्षान ने वो सीटील है आम्रा अब्जेक्टिव फांक्षान ने भैलू पहाए जाबू पावलु अब था आप्जेक्टीव फांक्षण.... इच kaot प्रोर फोरहर थाऊजंड्न्द drei अधिथीम्हां बालें स्रीम्हानक। इच आप्यों प्रोरोज तीक नेतए अप्ड्रोरमोर मलोस माल पूर पींहाननों पुट्छकावनाक्षाइब माख्शान। therefore the solution is x1 is equal to 44 and x2 is equal to 0 and max z is equal to 4,900 this is the solution for the giving problem okay the the problem is that you can find it in the comment box thank you and subscribe to our channel